Ayesha Khan के ऊपर एफआईआर दर्ज होगी। भाई ये तो काम ही ऐसे सब चीज़ें करती है ना Ayesha Khan, और एफआईआर नहीं होगी तो और होगा भी क्या। इसमें बहुत ज़्यादा घमंड आ चुका है, ये चीज़ तो आप लोगों को पता ही है। और Ayesha Khan को पहचान जो है वो सिर्फ और सिर्फ Munawar Faruqui के कारण मिली है, ये चीज़ भी आपको पता है। और ये चीज़ भी Ayesha Khan को पता थी कि अगर मैंने इस बार का चांस जाने दे दिया तो भाई मैं अपना नाम जो है वो कमा नहीं सकती हूँ। मारवाड़ी दिमाग, ये मैं नहीं बोल रही हूँ भाई, मारवाड़ी दिमाग जो है डायरेक्टर बोल रहे हैं कि बड़ी मारवाड़ी दिमाग है और पैसों के मामले में बड़ा मतलब कि अपना मारवाड़ी दिमाग जो है वो दिखाती है। Ayesha Khan ने एक सॉन्ग किया था और जब भी आप कोई सॉन्ग या कभी भी आप कोई प्रोजेक्ट वगैरह करते हैं तब उस प्रोजेक्ट के एग्रीमेंट होता है कि आप इसकी प्रमोशंस जो है जब रिलीज़ होने वाला होगा तब इसकी प्रमोशंस आप करते रहेंगे। तो Ayesha Khan ने भी ये सब चीज़ें की। अब उस सॉन्ग की प्रमोशन जो है Ayesha Khan कर नहीं रही है। जिस सॉन्ग के डायरेक्टर जो है वो उनका कहना ये है कि मेरे पास सब कॉपीज पड़ी है। अब वो इस मीटिंग में भी बुलाया गया था, इस कॉन्फ्रेंस में भी बुलाया गया था, सॉन्ग की प्रमोशन के लिए भी बुलाया गया था, पर Ayesha Khan आ नहीं रही है। उसको एक बड़ा प्रोजेक्ट मिल चुका है, खाली बॉटल जो गाना है वो बड़ा प्रोजेक्ट है, बड़ा गाना है, तो वो उसकी प्रमोशन करने के लिए जगह-जगह पर लगी हुई है और हमारी बॉटल जो है वो खाली कर रही है। तो मीडिया ने इनसे ये भी बात पूछ ली कि क्या Ayesha Khan पहले भी ऐसी थी या बिग बॉस के बाद ऐसी हुई। तो उन्होंने बोला कि मैं पहले भी उसके साथ काम कर चुका हूँ, बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल थी। अगर उसको दो घंटे ज़्यादा तो मारवाड़ी दिमाग से यही बात बोलती कि नहीं अंकल मेरे को ऐसा इतना पैसा फिर एक्स्ट्रा लगेगा, तो काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनली वे में काम करती थी, तो प्रोफेशनली वे में काम होता था। बट अब जिस तरीके का उसमें रूप आ चुका है, घमंड आ चुका है, तो उसके ऊपर तो मुझे F I R करनी ही पड़ेगी, तो मैं उसके ऊपर F I R करूँगा। ये चीज़ जो है Ayesha Khan के डायरेक्टर जो है अब बोल रहे हैं, यानी कि Ayesha Khan को कितना ज़्यादा घमंड है कि तुम तो छोटे मोटे हो भाई, तुम मेरा, मेरा क्या ही तुम कर पाओगे, मेरा क्या ही तुम उखाड़ पाओगे, मैं नहीं आऊँगी। तो ये सब घमंड जो है वो Ayesha Khan दिखा रही है। इससे साफ तौर पे पता चलता है कि Ayesha Khan में कितना ज़्यादा घमंड है और Ayesha Khan को कितना ज़्यादा नाम जो है वो मिला है Munawar Faruqui की वजह से। पहले जो है Ayesha Khan को कोई पहचानता नहीं था और Ayesha Khan खुद दर दर भटक के जो है काम की तलाश करती थी और आज जो है काम को अपने दर से भटका रही है और लोगों को इस तरीके से तंग कर रही है कि वो इसके ऊपर F I R तक दर्ज करे। तो अब इसके, इसके ऊपर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।